दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल Crick Bolly पर। जहां दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं साल 1988 में रिलीज हुई मिथुन चक्रवर्ती साहब की सभी फिल्मों के बारे में। साल 1988 में मिथुन चक्रवर्ती साहब ने लगभग 10 फिल्मों में काम किया था। हम बात करेंगे इन सभी फिल्मों के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन से लेकर इनकी परफॉर्मेंस तक और सभी फिल्मों के बजट के बारे में, हिट और फ्लॉप के बारे में। तो सारी जानकारी आपको मिलने वाली है इस वीडियो में, तो बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं सबसे पहले प्यार का मंदिर फिल्म के बारे में। ये फिल्म साल 1988 में रिलीज हुई थी। मिथुन चक्रवर्ती, माधवी और राजकिरण इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था के बपाहिया ने। बजट इस फिल्म का तकरीबन डेढ़ करोड़ रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने तीन करोड़ दस लाख रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन छह करोड़ रुपए कमाए थे और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। अगली फिल्म है जीते हैं शान से। मिथुन चक्रवर्ती, गोविंदा और संजय दत्त इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था कंवल शर्मा ने। बजट इस फिल्म का तकरीबन एक करोड़ पिछहत्तर लाख रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने दो करोड़ अस्सी लाख रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन पांच करोड़ अस्सी लाख रुपए कमाए थे और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सेमी हिट साबित हुई थी। अगली फिल्म है वक्त की आवाज। मिथुन चक्रवर्ती, श्रीदेवी और गुलशन ग्रोवर इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था के बपाहिया ने। बजट इस फिल्म का तकरीबन डेढ़ करोड़ रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने तीन करोड़ पिछहत्तर लाख रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन साढ़े सात करोड़ रुपए कमाए थे और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। अगली फिल्म है कमांडो। ये फिल्म भी साल 1988 में रिलीज हुई थी। मिथुन चक्रवर्ती, शशि कपूर और मंदाकिनी इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था बी सुभाष ने। बजट इस फिल्म का तकरीबन एक करोड़ बीस लाख रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने दो करोड़ पच्चीस लाख रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन साढ़े चार करोड़ रुपए कमाए थे और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर अबव एवरेज साबित हुई थी। अगली फिल्म है मर मिटेंगे। ये फिल्म भी साल 1988 में रिलीज हुई थी। मिथुन चक्रवर्ती, जितेंद्र और माधवी इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आई थी। फिल्म को डायरेक्ट किया था कंवल शर्मा ने। बजट इस फिल्म का तकरीबन एक करोड़ बीस लाख रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने एक करोड़ अस्सी लाख रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन तीन करोड़ बीस लाख रुपए कमाए थे और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एवरेज साबित हुई थी। अगली फिल्म है साजिश। मिथुन चक्रवर्ती, राजकुमार, विनोद मेहरा और राज बब्बर इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था राजकुमार कोहली ने। बजट इस फिल्म का तकरीबन ढाई करोड़ रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने दो करोड़ रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन साढ़े तीन करोड़ रुपए कमाए थे और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई थी।
अगली फ़िल्म है चरणों की सौगत। मिथुन चक्रवर्ती, अमृता सिंह और निरूपा रॉय इस फ़िल्म में अहम किरदारों में नज़र आए थे। फ़िल्म को डायरेक्ट किया था के बपाहिया ने। बजट इस फ़िल्म का तकरीबन दो करोड़ रुपए था। बॉक्स ऑफ़िस इंडिया पर इस फ़िल्म ने एक करोड़ अस्सी लाख रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन तीन करोड़ रुपए कमाए थे और ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर फ्लॉप साबित हुई थी। अगली फ़िल्म है गंगा जमुना सरस्वती। मिथुन चक्रवर्ती, अमिताभ बच्चन, जया प्रदा, मीनाक्षी और अमरीश पुरी इस फ़िल्म में अहम किरदारों में नज़र आए थे। फ़िल्म को डायरेक्ट किया था मनमोहन देसाई ने। बजट इस फ़िल्म का तकरीबन तीन करोड़ रुपए था। बॉक्स ऑफ़िस इंडिया पर इस फ़िल्म ने दो करोड़ तीस लाख रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन पांच करोड़ रुपए कमाए थे और ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर फ्लॉप साबित हुई थी। अगली फ़िल्म है अग्नि। मिथुन चक्रवर्ती, चक्की पांडे, अमृता सिंह और मंदाकिनी इस फ़िल्म में अहम किरदारों में नज़र आए थे। फ़िल्म को डायरेक्ट किया था जे ओम प्रकाश ने। बजट इस फ़िल्म का तकरीबन डेढ़ करोड़ रुपए था। बॉक्स ऑफ़िस इंडिया पर इस फ़िल्म ने डेढ़ करोड़ रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन दो करोड़ अस्सी लाख रुपए कमाए थे और ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर फ्लॉप साबित हुई थी। और साल 1988 में दसवीं फ़िल्म थी मिथुन चक्रवर्ती साहब की रुखसत। मिथुन चक्रवर्ती, अमरीश पुरी और अनुराधा पटेल इस फ़िल्म में अहम किरदारों में नज़र आए थे। इस फ़िल्म को डायरेक्ट किया था सिमी ग्रेवाल ने। बजट इस फ़िल्म का तकरीबन एक करोड़ रुपए था। बॉक्स ऑफ़िस इंडिया पर इस फ़िल्म ने डेढ़ करोड़ रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन तीन करोड़ रुपए कमाए थे और ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर एवरेज साबित हुई थी। तो दोस्तों, ये दस फ़िल्में थी मिथुन चक्रवर्ती साहब की साल 1988 में। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और इन सभी फ़िल्मों में आपको सबसे ज्यादा कौन सी फ़िल्म पसंद है कमेंट में फ़िल्म का नाम जरूर बताइएगा। Thank you.